आयल मन का पागल पंची उड़ने को वे करा उड़ने को वे करा पंख है पूमल आख है धुंदली जाना है सागर्पा जाना है सागर्पा वेलकम को मैं चैनल आप सबी लोगा बहुत बहुत स्वागत है मननाटी जी का गाया हुआ ये जबरदस्त का भजन है राग बेस्ट है बहुत सारा चीज म्यूजिक पार्ट मैंने एक एक लाइन का नोटेशन बना दिया है ये स्टार्टिंग म्यूजिक से लेके बीच का जब करवा बीट इसको बोलते हैं बिलंबीत कहरवा कह सकते हैं उसी गीत में पूरा इसी ताल के अंदर पूरा सौंग है तो जो भी चीज आप नोटेशन से सीखेंगे तो उसको इस रिदम के अंदर रखके आपको प्रैक्टिस करना है ये ध्यान में रखेंगे आगे पूरा का पूरा नोटेशन लिखा हुआ मिलेगा आपको लेकिन जब तैयार हो जाए तो आपको इस रिदम के अंदर कहरवा ताल के अंदर जो अभी चल रहा है भागे नती नक धिन भागे नती नक धिन ये ये बीट इसके अंदर रखना है तू प्यार का सागर है कई जगह ऐसा है कि कंसवर का पड़ियो किया गया है इसलिए पूरा देखियेंगा बिग्नर स्लों के हिसाब से मैंने नोटेशन बना दिया है लेकिन अंद आपको देखियेगा कई जगह नोटेशन में नहीं है लेकिन वो कंसवर लगाने के लिए अड़वांस wise टाइल में तिरे एक बूंद के प्यासे हम तिरे एक बूंद के प्यासे हम तो ये रिदम के अंदर अबी नोटेशन के साथ मुझे देखना है बहुत वर्दस्ट का एक मीजिक वे टर्न है बीच में वो भी नोटेशन मैंने बना दिया है इसके बाद की रेस्टेंजा उकता है तो यह तमाम जीज़ आपको नोटेशन के साथ देखना है फिलाल कहरवा ताल की चर्चा मैंने कर दिया है और अभी देखना है किस स्केल नोट के अंदर यह सौंग है कहां से हम गा सकते हैं किस थाट किस राग बेस पे है तो इसकी चर्चा करते हुए नोटेशन के साथ आगे बढ़ेंगे तो यह जान लें कि बहुत ही फेमस थाट अगर थाट वेस मेरा जनरली थाट वेस चलता है चीज़ तो असावरी मैं आप इसको गा सकते हैं लेकिन प्रैक्टिस को इंप्रूब करने के लिए मुजिक नॉलेज को बढ़ाने के लिए आपको मैं दो जगा दिखाने वाला हूँ ताकि आप और चीज़ इंक्लूड करने का जब एड़वांस लेवल में जाएंगे तो वो कर सकते हैं वो क्या एक स्किल नोट और देख लिए इसलिए देख लिए सौंग इसी में है इसलिए देख लिए क्योंकि आप एड़वांस लेवल में जब जाएंगे तो हर एक ओक्ति में फिंगरिंग चले कोई भी चीजी से रिलेटे जाए और इंक्लूड कर सके आप इसके लिए क्या करना है नीचे हैं मंद्र सब्तक के तरब सा नीधा पा अब यहां से पौ को सा बना के आगे बढ़ें उसी नोट में जो नोट आपने बजाया है इसको सा यहां नीचे बनेगा उपर यहां बनेगा यानि कि चौतिकाली इसी स्वर को लेके अगर आप आगे बढ़ते हैं देखें कोमल नी बन गया कोमल दो यहां से बन गया कोमल गवा कोमल ड़ यानि कि भाहर भी तो दो इसके लोट के अंदर फिंगरिंग पूरा करना चाहिए यहां से यह साउंड एफेक्ट एक ही है यहां से भहर भी बजाएं और यहां से आसावरी बजाएं एक ही है फिलहां यह इसलिए बता दिया क्योंकि इसके अंदर आप कोड का पड़ियोग जब करेंगे तो वो आपको और कोई भी चीज इंक्लूट कर सकता है चलिए स्टार्टिंग से देख लेते हैं लिखा हुआ नोटेशन सामने मिलेगा आपको जो शुरुआत करें तो ऐसे करें सामने देख रहें आप यहां से क्या नोट बजा था गरे सदा अधासा गवा का यह कोड ले यह स्टार्टिंग है यह स्टार्ट होने से प्रहें उसके बाद गरे सब्गार यह कोड ले ना सागवा का कोड बनता है पाथ सागवी ले सकते हैं यहां का बजा है और यहां चले सेगर बें यह था उसके बाद है यह ले सकते हैं exception chord यहां से बना के आप ले सकते हैं सुद्ध ध्धा का पड़ियोग भी कभी-कभी लोग कर सकते हैं लेकिन यह जैदे उची थे मागरे यह कर लास्ट में यह भाजन सुरू करने से पहले का है सुरू होने से पहले फिर से देखें आप सुरू स्टार्ट होता है नोटेशन सामने लिखा हुआ है पहले लाइन गाता हूँ फिर नोटेशन बताता हूँ यह भी मैंने का कि कन स्वर का भी पड़ियोग है इसलिए पूरा देखेगा नोटेशन और साथ ही साथ एडवांस स्टार्ट में क्या कर सकता है सामने नोटेशन है पहले लाइन देख लेजिए यह लाइन का नोटेशन है अगला लाइन देखें पूरा लाइन में नोटेशन के साथ बताता हूँ फिर एक बार एडवांस लेवल में गा कर दिखाऊंगा अगला लाइन है तेरी एक बूंद के प्यासे हम यह नोटेशन है और यह जो लाइन है जब अगला लाइन गाएंगे इसके बाद लोटा जो दिया तूने इसी नोटेशन में है उहाँ एक चेंजिंग आएगा इसी पॉइंट के पास क्या चेंजिंग आता है तेरी एक बूंद के प्यासे हम यह एक्स्टा लगता है आगे देख लेंगे तेरी एक बूंद के प्यासे हम के बाद है फिर से देख लिए तेरी एक बूंद जब सेकेंड टैंड करेंगे तो कैसे करेंगे सेकेंड लाइन में जब जाएंगे तो कैसे होगा तेरी एक बूंद के थ्यासे हम वही नोटेशन थोड़ा लास्ट में चेंज हुआ सारे गमा पादा दापा मा पापा मा गमा मा गरी ओके यह भी ले सकते हैं गमरे तेरी एक बूंद के प्यासे हम तो यह जैदे अच्छा लगए तो यह होगा इस लाइन का अब इसी को अगर गायकी में लाते हैं तो कहीं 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 कर्ण सो रहा है कहां पर देखिए तू प्यार का प्यार यह तो यह है इसमें डवल डवल गवा है नहीं भी ले सकते हैं कोड लगा कि आ सकते हैं तू प्यार का साधर है है यह एक श्टा लगता है है तू प्यार का साधर है तेरी एक भूं भूं यह कण लग रहा है नीका नोटेसर में था भूं भूं लेकिन यह नीका कण लगा के लिजेगा इसी नोटेसर में अगला लाइन है उसके बाद मुजिक का पैटर्न आता है कैसे करना उसको नोटेसर देख लिए यह है पधपगरे पहला है और यह कोड ले लिए एकसेप्सन यह भी लगा सकते हैं तर यह का मैंने तबी चर्चा किया था दोनों आसा है यह छोड़ देख लिए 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 पधपगरे इसमें आगे बढ़ते हैं तो सेकेंड स्टिप मामा का रहे है पधपगरे यानि कि मौपे अटक के आ सकते हैं पधपगरे इसके बाद जब आगे बढ़ते हैं तो यह का रहा है पड़ापधापदापः पड़ापदापः पूरिय में कुरस है और इसके बाद इस्टेंजा शुरू है लेकिन बीची में एक पैटर्न बजा है उसके बाद इस्टेंजा है लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है यहाँ गौप्या क्या टक गए यह सब प्लेइंग का है गाना नहीं है मैं तो गाके बता रहा हूँ उसके बाद यहां सहिएगा यहां से जब चलिएगा गरे सानी धापामा एक साथ लिखा हुआ है लिखा हुआ है और उसके बाद है चेंज मैंने कहा दा शुद्ध गौवी एक जीगा लगता है यहां पे है यह करिएगा यह क्या बजा और यहां से इस्टेंजा शुरू उसका भी नोटेशन है इस्टेंजा गा इसको देख लिए मीजिक पेटरन पूरा फाइनल एक बार में कैसे है क्या ता यहां सामा कैसे यहां से यह को लगाना है अब फिर यहां को मलगा जाता है जब यहां से बढ़ता है अब यहां से स्टार्ट होगा इस्टेंजा इस्टेंजा का देख लिए नोटेशन के साथ है इतने आम के साथ देखना है क्योंकि बहुत ही मेरोडियस है इसलिए पहले लाइन का था फिर नोटेशन बताता हूं घायल मन का घायल मन का यह कोड यहां लग सकता है साथ साथ दावा मा के टाइम बताता है घायल मन का पागल पंची इसके बार उड़ कोड वे यह उसके बार उड़ने को बेकरार यहां गमक है कैसे नोट ली दिया हूँ यह है गमप मनी धापा धापनी धामरे फिर से नोट गमक हैं मनी धापनी धामरे इसी में है उड़ने को बेकरार यह जल्दी में है आशक संदी के बार इसका नहीं लिखा हुआ है ये देख लिएगा इसे है इसके लाद अंगला लाइन आता है नोटेशन लिखा हुआ है ये लाइन अभी जो बता हैं इसका नोटेशन नहीं लिखा हुआ है सेकेंड टैम जो उड़ने को बेकरा है वो इसे ही है पुड़ने को बेकरा रेगम पमनीधा पा अगला लाइन है पंख है को मल क्या लाइन है नोटेशन पसा जल्दी में मीड के तरह है गमक के तरह है पंख है पसा सानी दा मामा पंख है को मल पंख है को मल आंख है धुंदली परनी दा पा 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 जाना है सागरपार जाना है सागरपार जाना है सागरपार का नोट लिखा हुआ है अगला लाइन फिर अस्थाई के तरह है इस हिसाब से अगला लाइन गासा अब इसको जितना तयारी इसका इस्टेंजा में जब कंड स्वर विगरह लगाएं तो उसका और जवर्दस्ता है गायल मन धायल मन का पागल यहां सागर कं लग रहे है नोट में क्या था पधनीध पापा लेकिन यहां सागर कं लग रहे है पागल गल गल यह पागल पंची उड़ने को बेकरा को के टाइम में धौक अकन लग रहा है मैंने सिंपल नोट में लिखा है विगनर स्लों को दियान में रखे लेकिन यहां धौक अकन लगा सकता है सिंपल में क्या था गाम पा मनीधा पा उड़ने को बेकरा लेकिन एडवांस में जब जाएंगे तो मौ का कन नहीं भी मौ बीच में नहीं भी बजा सकते हैं उड़ने को बेकरा आए यहीं से डारिक फ्रीम आए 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 मौ मैंने लगा दिया बीगनर स्लों को बेसूरा नहीं है आए उड़ने को बेकरा पंक है कुमल यह ठीक था आख है आख है आख है आख है यहां भी सागा कन लगदा यहां भी धा का कन है सिम्पली पौ में मैंने बताया है जाना है सागरपार ऐसा कर सकते एक्सपेरिमेंट करना चाहिए ओरिजिनल भी सुनिएगा उसमें भी बहुत कुछ आपको मिलेगा कॉमेंट जरूर करेंगे एक शाओ तो ज्वायन बटन क्लिक करेंगे थैंक्यू गरेंगे करेंगे